नमस्कार, मैं हूं प्रियतम और आप देख रहे हैं the rival world. दोस्तों कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपने लाइफ को बखूबी एंजॉय कर रहे होंगे। आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने कमेंट करके ये पूछा था कि सर लेटेस्ट सैलरी स्लिप पे वीडियो बनाइए, तो बंदा हाजिर है और आज की वीडियो में हम यही डिस्कस करने वाले हैं कि एक goodstrainmanager को कितनी सैलरी मिलती है, वो भी लेटेस्ट सैलरी स्लिप के साथ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारी चैनल पे पहली दफ़ा हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को subscribe कर लीजिए और साथ ही साथ बेल का बटन जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशंस आपको मिलता रहे। तो चलिए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पे, जहां पे हम जानेंगे कि एक सैलरी स्लिप में क्या होता है, कुछ खास एम्प्लॉयज़ के बारे में क्या-क्या डिटेल्स होती है, उसमें कितना ग्रॉस सैलरी बनती है, क्या डिडक्शन होता है, नेट सैलरी कितनी बनती है। तो चलिए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पे।
तो अभी हम आ चुके हैं मोबाइल स्क्रीन पे। सबसे ऊपर में हम देखते हैं एसीआर यानी कि साउथ ईस्टर्न रेलवे का ये पे स्लिप है। डिवीज़न है चक्रधरपुर डिवीज़न, यानी कि जो एम्प्लॉय हैं वो साउथ ईस्टर्न रेलवे के हैं और उनका डिवीज़न है वो चक्रधरपुर। और ये जो सैलरी स्लिप है, ये salary slip for the month of January 2023 है। अब ऊपर में ही लेफ्ट कॉर्नर में देखते हैं नेम रहता है, यानी कि एम्प्लॉय का नेम रहेगा। उसके बाद उसके नीचे डेसिग्नेशन, डेसिग्नेशन में है रनिंग ट्रेन मैनेजर गुड्स, यानी कि ये जो है गुड्स रनिंग स्टाफ आते हैं और इनका डिपार्टमेंट जो है वो ऑपरेटिंग है। ऑपरेटिंग यानी कि जो ट्रेन मैनेजर गुड्स जो होते हैं, यानी कि ट्रेन मैनेजर जो भी होते हैं, गुड्स हो या फिर कोचिंग हो, तो ये परिचालन विभाग के कर्मचारी होते हैं। और इनका जो स्टेशन है वो है J S G. J S G Jharsuguda का कोड है, यानी कि जो इनका लॉबी है वो झारसुगुड़ा है। उसके बाद नीचे में हम लोग देखते हैं बिल यूनिट। बिल यूनिट यहाँ पे है जहाँ से आपका बिल जनरेट होता है। उसके बाद नीचे में है आधार नंबर। अब उसके दूसरी तरफ हम लोग देखते हैं कि एम्प्लॉय का डेट ऑफ बर्थ क्या है। तो यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ आप देख सकते हैं 3/11/1986 इनका डेट ऑफ बर्थ है। उसके बाद उसके नीचे पीसी लेवल होता है, यानी कि जो गुड्स गार्ड का जो जॉब है, यानी कि ट्रेन मैनेजर जो गुड्स होते हैं उनका जो जॉब है वो लेवल 5 का है, तो यहाँ पे लेवल 5 अंकित है। उसके बाद उसके नीचे हम लोग देखते हैं इन-, इंक्रीमेंट डेट, यानी कि वेतन वृद्धि की जो तिथि है वो 1/1/2024, यानी कि इनका जो इंक्रीमेंट होता है, जो इंक्रीमेंट लगता है ये जनवरी में इनका लगता है और 1 जनवरी 2024 को अगली इंक्रीमेंट इनकी लगेगी। तो इंक्रीमेंट क्या होता है कि आपकी बेसिक सैलरी जो होती है हर साल 3% के हिसाब से आपकी बेसिक सैलरी बढ़ती है। उसके बाद नीचे में उसका मोबाइल नंबर है। अब उसके दूसरे तरफ हम लोग देखते हैं डेट ऑफ ज्वाइनिंग है और उसके नीचे हम लोग देखते हैं PRAN number, payment mode, account number जिसमें आपकी सैलरी क्रेडिट की जाएगी। उसके बाद नीचे में पैन नंबर।
अब हम लोग नीचे की तरफ आते हैं, लीव बैलेंस एज ऑन एक एक दो हज़ार तेईस, यानी कि हाँ, एक जनवरी 2023 को इनके अकाउंट में कितना लीव बचा हुआ है। लीव क्या होता है? एल ए पी और सी एल, दो तरह के लीव जनरली आपको दिए जाते हैं, एक सी एल होता है और एक एल ए पी होता है और एल एच ए पी भी होता है। लीव तो ऐसे बहुत टाइप के लीव है, लेकिन यहाँ पे जो आपके पे स्लिप में जो मेंशन रहता है जनरली आपका एल ए पी और एल एच ए पी ही रहता है। तो इनके अकाउंट में फिलहाल एक सौ अंठावन एल ए पी इनके अकाउंट में बचा हुआ है। एल ए पी जो होता है साल में आपके अकाउंट में तीस एल ए पी क्रेडिट किए जाते हैं। और उसके बाद L H A P, L H A P जो होता है leave on half average pay, वो है दो सौ, यानी कि जब आप सिक होते हैं, जब आप बीमार होते हैं तो उस कंडीशन में जो आप लीव लेते हैं वो होता है एल एच ए पी। उसके बाद नीचे में इनका है ड्यूटी डेज। ड्यूटी डेज यानी कि जनवरी में इन्होंने टोटल इकतीस दिनों की ड्यूटी की है, मतलब जो इनका वेतन जो है जनरेट हुआ है, जो इनका सैलरी जो जनरेट हुआ है वो टोटल थर्टी वन डेज का जनरेट हुआ है। उसके नीचे हम लोग देखते हैं ग्रॉस पे, यानी कि सकल वेतन टोटल जो इनका जो पेमेंट बना है वो पैंसठ हज़ार पाँच सौ तिरपन बना है। उसके बाद उसमें से जो कटिंग है टोटल रिकवरीज है बाईस हज़ार एक सौ सत्ताईस। तो कुल मिलाकर के शुद्ध वेतन जो है नेट पे जो है इनका तैंतालीस हज़ार चार सौ छब्बीस, फोर थ्री फोर टू सिक्स, ये उनका नेट पे है। अब इसका जो डिटेल्स है अब हम लोग नीचे में देखते हैं। अर्निंग्स क्या है, रिकवरीज क्या है। तो अर्निंग में सबसे पहले हम लोग ऊपर में देखते हैं बेसिक पे। बेसिक पे जो इनका है इकतीस हज़ार है, यानी कि जब आप स्टार्टिंग में जब आप ज्वाइन करते हैं उस समय आपका जो बेसिक होता है उनतीस हज़ार दो सौ और इनका जो है इकतीस हज़ार, यानी कि इनका एक इंक्रीमेंट लग चुका है, यानी कि ये एक साल पुराने हो चुके हैं। अब उसके नीचे हम लोग देखते हैं डियरनेस अलाउंस, यानी कि पंद्रह हज़ार तीन सौ चौदह रुपये इनका महंगाई भत्ता हुआ है। फिर उसके नीचे देखते हैं ट्रांसपोर्ट अलाउंस चौबीस सौ चौरासी रुपया, किलोमीटर अलाउंस बारह हज़ार दो सौ बीस रुपये, यानी कि किलोमीटर अलाउंस में अगर फोर पॉइंट सेवन से अगर आप डिवाइड करते हैं तो इनका कितना किलोमीटर का ये पेमेंट हुआ है वो आपको मालूम चल जाएगा। तो किलोमीटर अलाउंस इनका थोड़ा और जा सकता था, खैर जो भी हो बीच में हो सकता है इन्होंने छुट्टी लिया होगा। उसके बाद नीचे में सेल अलाउंस है एक सौ पचासी रुपये। सेल अलाउंस यानी कि जो नाइट में आप जो टॉर्च यूज करते हैं तो उसके लिए बैटरी लेने के लिए भी आपको अलाउंस दिया जाता है, जिसको सेल अलाउंस कहा जाता है। फिर उसके नीचे हम लोग देखते हैं लीव अलाउंस रनिंग, यानी कि जब आप छुट्टी पे होते हैं तो छुट्टी का भी आपका कुछ अलाउंस दिया जाता है। तो छः सौ दो रुपया जो हुआ है इनका लीव अलाउंस है। उसके बाद इन्होंने जो नाइट ड्यूटी जो परफॉर्म की है उसके लिए इनको सैंतीस सौ अड़तालीस रुपये इनको दिया गया है। तो ये टोटल अर्निंग है। अब हम दूसरे साइड में देखते हैं रिकवरीज, यानी कि कटौतियाँ कितना किया गया है, डिडक्शन कितना किया गया है। तो रेलवे एम्प्लॉय इंश्योरेंस ये जो है तीस रुपये, रेलवे एम्प्लॉय इंश्योरेंस ये तीस रुपये कटता है, ये सबका कटता है।
अब उसके बाद नीचे में देखते हैं life insurance corporation of India, इन्होंने एलआईसी की पॉलिसी लेकर के रखी हुई है, तो इनका डायरेक्ट अकाउंट से ही, सैलरी से ही कट जाता है। तो वो कितना कटता है, अट्ठाईस सौ छियासी रुपया। उसके बाद एनपीएस यानी कि न्यू पेंशन स्कीम टीयर वन में इनका पचपन सौ इकसठ रुपया कटता है। इनकम टैक्स इनका कटा है बावन सौ चौदह रुपये। उसके बाद प्रोफेशन टैक्स उड़ीसा, तो उड़ीसा का एक अपना टैक्स है जिसको प्रोफेशन टैक्स कहा जाता है, दो सौ है। तो ये हो सकता है और स्टेट में कटता होगा या फिर नहीं भी कटता होगा, ऐसा भी हो सकता है। तो उसके नीचे है अर्बन बैंक का ये मेंबर है, तो मेंबर का जो फी होता है हर महीने आठ सौ रुपये ये कटता है। अब हम बढ़ते हैं दूसरे साइड में। दूसरे साइड में इन्होंने कोऑपरेटिव बैंक यानी कि अर्बन बैंक से इन्होंने लोन लेकर के रखा है, जिसका कटौती है यानी कि जिसका ईएमआई इनको हर महीने चौहत्तर सौ छत्तीस रुपये यानी कि सात हज़ार चार सौ छत्तीस रुपये इनको इनके अकाउंट से काट ली जाती है। तो कुल मिलाकर के यही इनका सैलरी स्लिप है। एक बार फिर से मैं बता देता हूं कि इनका टोटल जो ग्रॉस पेमेंट बना था पैंसठ हज़ार पाँच सौ तिरपन और टोटल डिडक्शन हुआ है कितना, बाईस हज़ार एक सौ सत्ताईस रुपये। तो इस तरह से नेट पेमेंट जो इनका हुआ है अकाउंट में जो इनका क्रेडिट हुआ है तैंतालीस हज़ार चार सौ छब्बीस रुपये। इसमें ओटी का मेंशन नहीं, ओटी इसलिए नहीं कि चक्रधरपुर डिवीज़न में साल में दो ही बार ओटी दिया जाता है, ऐसा कोई फिक्स नहीं है, लेकिन जब एक बार बंचिंग टाइप का हो जाता है, एक बार पाँच छः महीना का ओटी हो जाता है तब दिया जाता है, यानी कि एक बार ह्यूज अमाउंट आपको देखने को मिलेगी। और इसमें छुट्टी में ये चले गए तो तीन चार हज़ार रुपये इनका और बढ़ सकता था, क्योंकि छुट्टी में जाने से इनका किलोमीटर जो है वो थोड़ा मार किया। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो please like, subscribe and share.
तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, जय भारतीय रेल।